Hi guys welcome back, this video में आपको बहुत ज़्यादा स्वागत है, दोस्तों, अगर मानलो हम कोई बीनी normal वीडियो को एक live wallpapers पर set करना चाहें, मतलब हम अपनी normal वीडियो को अपनी lock screen पर as a live wallpapers set करना चाहें, तो वो कैसे कर सकते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं, मेरा iPhone 6S है, और यह जो trick है, सिर्फ iPhone 6S या इससे ऊपर वाले devices पर चलने वाली है, आप अगर इससे नेचे वाले devices पर हैं, तो आप प्लीज अपना time waste ना करें, जैसे यूजूली अगर आपको वीडियो में तो आप देख सकते हैं, तो चलो पढ़ते हैं इस वीडियो में, जैसे कि आप चेक कर सकते हैं, iPhone 6S, live wallpapers को support करता है, जो भी iPhone live wallpapers supported है, उसमें ये trick work करेगी, सबसे पहले आपको अपनी normal video चेक कर लेनी है, जैसे मान लो, मेरी normal video, for example, मैं इस video को, मान लो, as a live wallpaper convert करना चाहता हूँ, तो guys, सबसे पहले, एक चीज़ का ध्यान रख लो, कि जो आपकी वीडियो है, वो जादा से जादा 10 seconds की हो, कि इस से जादा अगर हुई, तो आपके device पर फोड़ा सी performance issue की problem आ सकती है, जैसे कि आप देख सकते है, यहाँ पर मैंने जो अपनी video है, totally reduce करके कर ली है, जैसे कि आप देख सकते है, totally video जो है, 4-5 seconds की कर ली है, तो मैं अगर इस video को apply करना चाहूँ as a live wallpaper, तो मुझे पहले इस video को save कर लेना है, basically अपने video को normal कर लेना है, normal करने के बाद आपको app store पर जाना है, और आपको एक application डाउनोड करनी है, जैसका नाम है into live, जैसे कि आप चेक कर सकते है, यह application है, मैंने पहले से डाउनोड कर रखी है, into live मैंने type गल्थ किया था, तो य यह application मैंने पहले से install कर रखी है, आप देख सेते हैं, इसका जो size है, आपको मैं check कर वाद हूँ, इसका size है, वो 100 MB से कम है, मतलब 45 MB है, आप check कर सकते हैं, चलो इसे open करते हैं, और मैं आपको recommend करना कि अपना internet connection बगारा बंद करके इसे open कर नहीं, वरना ads बगारा show कर सकती है, तो अब हमें वो video select करनी है, जो video को मैं एक live wallpaper as a live convert करना चाहता हूँ, मानलों मैं ये video को convert करना चाहता हूँ as a live, तो मुझे सबसे पहले, इसकी sound वैसे आने ने वाली, आप अगर lock screen में तो sound आने ने वाली, आप mute भी कर सकते हैं, और इस application में आप filter भी apply कर सकते हैं, और इसक speed को घटाब घटाबी सकते हैं, जैसे कि आपको simply make के उपर click करना है, और आपको यहाँ पर option आ रहा है no repeat का, आपको इस पर click करने के बाद, यहाँ पर preparing clean हो जाने के बाद, आपको save live photo option आ रहा है, बस आपकी save हो गई है, आप देख सकते हैं, आपकी photos app में एक नई live photo available हो गई अब आपको simply share button के उपर click करना है, और आप use as wallpaper करके अपनी कोई भी video को, किसी भी type की video को as a live convert कर सकते हो, I hope guys, आपको video पसंद आई होगी, जैसे कि आप check कर सकते हो, मैंने इस normal video को as a live wallpaper convert कर लिया है, और वैसे यह बढ़िया भी काफी लग रही है, सही कि गलत, I hope आपको video पस section में बताओ, कि मैं तर किस तरह का लगा, अगर कोई problem है, तो Instagram में follow कर सकते हो, मिलते है ना शुरे में, thanks for watching, इस वीडियो को देखने के लिए बहुत ज़्यादा शुक्रिया, चैनल को जुरू सब्सक्राइब कर देना, thank you so much